कदाफी स्टेडियुम लहोर की आउट फील से सारा ग्रास ओड चुका है डॉंट वरी ये फ्रेश न्यू ग्रास लग रहा है जैसे के आपको बता है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इस साल के एशिया कप टॉन्यूर अथी की होस्टिंग राइट्स मिली थी लेकिन फिर पी आफिस स्टेडियुम लहोर का ये सारा ग्रास अटा दिये इसकी मैं सारी डीटेल आपको देता हूं कि ये क्या काम चल रहा है और आने वाले टाइम में भी जो जो अपडेट समय देखने को मिलेंगी मैं आपको टाइम चुटाम अपडेट करता रहूंगा आप स्टेटी उ अपडेट कांसल और किस तरह से मामलाद चलते हैं कैसे तार होता है वो भी आगे डिसकस कर लेंगे इस वीडियो में सो आखर तक साथ रहेगा उससे पहले आइनो आप लोग अपडेट देखने आया है कि कदाफी स्टेडियुम लहोर का इतना बहतरी लश ग्रीन ग्रास था यह प्रीवेस फोर्टिज में आप देखें वो क्यों सारा हटा दिया है मैंने कुछ देर पहले कम्यूनिटी टैब में जस पिक्चर्स पोस्ट की थी उस पे बहुत कमेंट्स आ रहे थे इतना बहतरीन ग्रास था ग्रास क्यों हटाई इसके बजाए रूफ पे काम कर लेते रूफ काफी पुराना हो गया रूफ को भी हाइलाइट करें इस तरह के बहुत कमेंट आते हैं खैर आने वाले वक्त में जो जो प्रेपरेशन तैयारिया होंगी मैं आपको इस तरह तरह टाम अपडेट करता रहूंगा यह जो ग्रास अटाई गई है इसके जगा न्यू फ कराची और काधाफी स्ट्रेटिम लहोर की पिचिस को रूइट किया गया था और अब तो रीसंट इसका सारा हर रेटेरा से पूरी तरह से अपड़्ेट भी हुआ था यहां पर इक शॉट भी डाल दूगा इसे प्रणपर पीसीबीन एक रपोर्ट भी बनाई थी मजीद भ अपग्रेडेशन हुई थी पाकिस्तान क्रिकट बोर्ट के मनेज्मेंट कमेटी के मिंबर शेकील शेख जो कि आप एक तरह से कहलें नजम सेटी के राइट हैंड भी है और वो डुमेस्टिक क्रिकट को भी फॉलू करते हैं उसके मेरे खाल में डारेक्टर हैं उन्होंने बता लेकिन सबसे पहले आप कदाफिसटेभिम्ल ले होर के रुफ पे फोक्स करें बोर्फ के रोफ करें मैं populist बुर बरी लगता है अट लिस्ट पिए देदें तो इसकी थोच पहलतर हो जाएगी। के पीजिनल बाउंडरी वो सारी रेंट पे ले आते हैं तो आप इस पे फोकस करें बहुत बैसिक फिसेलिटीज हैं आप बड़ा इवन्ट होस्ट करने को मिला है उसके बाद जब मैं स्ट्राफी भी होस्ट करने को मिलिए तो होपफुली जिस तरह PCB प्रेस कांफरेंस में कह प्रेशिश कर रहे हैं अगर इस तरह कोई सिरीज कर रहे हैं तो कदाफी स्टेडियम लहोर में उसके मैचिस होना पॉसिबल नहीं होंगे क्योंकि उसकी आउट फील पे काम चल रहा है बड़ा इतना टाइम नहीं लेगी ग्रास गुरो हो जाएगी दो हवती तीन अफ्तित स्टेंट करें नहीं कि नहींद दोनों स्टैडियम के लिए उसे का बिलाड यह बहुतरी स्क्रीन इस्टइडियम करते हैं कोई परमोशन यह स्पॉनसर नहीं किए स्टौटेशन के इंशिए लिए उनके काम को देखकर जिस तरह से आपको मैंने अपडेट किया उनकी क्वा के लिए दुनिया में वर्ड वाइड बड़े स्टेडियम बे स्क्रीन इंस्टालिशन की है तो वो स्क्रीन लगाई जा सकती है आज की लेटस्ट फोटेज है सामने आप देखें राइड साड़ वाले स्टेंड के ओपर जो स्क्रीन आपको दिखरी होगी वो इस तरह से फ्रे करता है कि स्टेडियम में चेर्स आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी खास तौर पर ये वीडियो ट्विटर हर जगा पे शेयर करके टैग करें अगर कुछ नहीं कर सकते तो तो यहां उसके चार मैचिस हो जाएंगे लेकिन उसके बार जो इवेंट्स आ रहे हैं या अभी बालेटरल सीरीज आएगी आप फिंडी में करेंगे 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 वहां पर भी रैड्फ चेर्स मावा लेंगे वही टैंपररी चेर्स और फिर अमेशा मजाक उरता रहेगा ऐसा नहीं है इंडिया साइट पर कुछ स्टेडियम में अश्या आईए आई प्ल में चाहिए जो reality हो accept करनी चाहिए बाकि Asia Cup से पहले अगस्त ने सीरीज का जो बता रहे हैं bilateral tri nation या जो भी सीरीज हो से कि उसमें South Africa, Bangladesh, New Zealand और Australia का नाम सुनने में आ रहा है Ireland का भी बता रहे थे, Bangladesh का मैं शोर नहीं हूँ, खैर ये भी नाम ने कल के आ रहे हैं, confirm बिल्कुल भी नहीं हुआ कुछ भी उनके अपने भी schedule busy है, let's see, कोई window निकलती है तो तब ही टीम पाकिस्तान आ सकती है लेकिन ये PCB के प्लान में है कि Asia कप से पहले पहले एक bilateral या ट्राइ नेशन सीरीज हो जाए खैर no worries, let's see, PCB क्या preparations करता है, stadiums पे, infrastructure पे, कितना खरच करता है हमें क्या-क्या मजीद updates देखने को मिलती है, मैं आपको guide करता रहूँगा और जो World Cup इंडिया में हो रहा है, उसके लिए पाकिस्तान के मैचिस अनाउंस हुए है मतलब जो schedule आया है, ये तो Crick Info ने भी officially release किया है, so authentic है लेकिन ये ऐसा होता है, थोड़ सा background समझ लें, अब देखें, BCCI होस्ट है World Cup का, इंडिया तो वो एक schedule त्यार करता है, तमाम तर countries के matches को लेकर और किस-किस venue में किस-किस का match करवाना है, उसे साबसे वो सारी division करके ICC को schedule भेज देता है, उसमें फिर ICC जो है, वो schedule तमाम तर countries को जितनी भी countries बीच में participate कर रही होती है, सब team में उसको review करती है किसी को कोई problem हो या कोई point हो, तो वो ICC के साथ discuss कर लेती है and ICC फिर BCCI को बता देता है कि इस country का ये ये problem है, ये शिकायत है, ये reason है लेकिन कोई भी problem ये शिकायत हो, तो उसका कोई authentic reason होना चाहिए ICC को explain करना होगा, जैसे कि अब Pakistan को ये Ahmedabad का match है बागी matches आप सामने देख सकते हैं स्क्रीन पे, 15 October को जो पाकिस्तान और इंडिया का match है वो मुदी के स्टेडियम में है, वहाँ पे आपको पता है कि पाकिस्तान को problem है security का अब जासे वो ICC से कह सकता है, लेकिन अहमदबाद में मेरे खाल से मैच इसलिए कराया जा रहा है कि आपको पता है सारा background आपको पता है, ICC के chairman CEO पाकिस्तान आए और जिस तरह से PCB न अपना मौकफ इक्तार किया है बस आप सब कुछ समच सकते हैं, तो पाकिस्तान में हो चुका है, PCB भी कुछ ज्यादा discussion नहीं कर रहा है वर्ल्ड कप के लिए hybrid model को लेकर, वरना पाकिस्तान क्रेट बोर्ड तो कह रहा है कि अगर Asia Cup hybrid model के साथ हुआ तो वर्ल्ड कप भी हम hybrid model के साथ करने का कहेंगे बड़ वो impossible है, यह nine matches है और आप उस तरह से वर्ल्ड कप होता नहीं है, हर कंट्री को हर कंट्री के साथ खेलना होता है तो फिर आप ICC के एवंट में और फिर वर्ल्ड कप में 50 वर्स को खेर Asia Cup 20 साल का 50 वर्स का ही है हर टीम को पाकिस्तान के लिए दूसरे कंट्री ट्रावल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है hybrid model यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो सकता बाकी matches इस तरह से हैं, पहला match 6 October को है पाकिस्तान का वर्स क्वालिफार 1 क्वालिफार 1 & 2 मेरे खाल से स्रिलंका और वेस्ट इंडीज आ जाएंगे, टॉप 10 टीमें हो जाएंगी वल्ल कप में बाकी 15 October को इंडिया इसमतबाद में है, ट्विज्विश आपकूबर को अस्रेलिया के साथ बेंगलोर में 23 October को अफगानिस्तान के साथ बेंगलोर में 27 October को पाकिस्तान का सौत अफरीग के साथ चनाय में 36 October को बंगलादेश के साथ कलक writthółliest का Home 5 November को पाकिस्तान का New Zealand के साथ बेंगलोर में और 12 नमबर को आखरी मैच इंगलेंड के साथ कलकता में होगा तो यह 9 मैचेस हो जाएंगे और हर कंट्री को 9 मैचेस खिलने होते हैं यह 5 सिटीज हो गई पाकिस्तान के लिए एक एहमदबाद का थोड़ा सा डाउट में है इसकी क्या अपडेट आती है बागी एश्यकप का शडूल तो पिछली वीडियो में डिटेल से डिसकास हो गया है